नरेंद्र मोदी ने RSS के प्रचारक के उत्तरदायत्व से लेकर मुख्य मंत्री की जिम्मेदारियों तक हमेशा बड़ा लक्षे चुना छोटी-छोटी बातों को बड़े इवेंट के तौर पर प्रस्तुत करके जन भागेदारी से जुड़ा और जब वो प्रधानबंद्री उमीदवार के तौर पर देश के सामने प्रस्तुत हो रहे थे तब ये सारा कौशल एक साथ उनके काम आया जीवन के सेवा भाव को प्रधानमंत्री ने स्वयम सेवक रहते अपने कम्री की सफाई करके सीखा था प्रधानमंत्री बने तो देश को पहला लक्ष ही स्वच्छता का दिया बात छोटी सी थी लेकिन जन आंधूलन बन गई उस बाशन के अंदर कहा कि दो अक्टूबर को मात्मा गांधी जी की जैनती पर देश में सफाई बिहान चलेगा हम प्रते कोने में सफाई करेंगे और देश के लोगों ने भी इसको जो है सरहा है काओं कस्बों देहात अदिवासियों के बीच प्रचारक के तोर पर लंबे समय तक रहे मुख्य मंत्री बने तो महिलाओं की भागीदारी का मुद्दा उठाया बधान मंत्री बने तो कल्यार कारी योजनाओं से धूए में डूपती आखों के आसू पोछे करगिल युद्ध के दौरान नरींदर बोधी दिल्ली में पार्टी का स्टैंड मीडिया के सामने रखा करते थे उस समय जो मन की कसक रही होगी उसने प्रधान मंत्री बनने के बाद उरी और पुल्वामा के जवाब में पाकिस्तान पर सर्जिकल स्ट्राइक और एर स्ट्राइक का होसला दिया आज सरहदे खुद देश के पराकरम का बखान करती है कभी सामान्य कारिकर्ता के रूप में एक तिरंगा लाल चौक पर फैराने के लिए कन्या कुमारी से कश्मीर की यात्रा की थी प्रधान मंत्री बन कर सिर्थ 35 से नहीं बलकि पूरी धारा 370 ही उखाड फेंगी और पूरे कश्मीर को तिरंगे से पाट दिया कुरोना का संक्रमन प्रधान मंत्री के जीवन की शायद सबसे बड़ी चुनोती बन कर आई लेकिन आपदा में अवसर की अवधारणा और वैज्यानिकों पर उनके भरोसे ने दुनिया को भारत का सामर्थ्य दिखा दिया कुरोना से निपटने के लिए अनुशासन सबसे जरूरी था और जो जीवन से उन्होंने सीखा वो काम आया जैसे गुजरात बढ़ला वैसे देश के नवनिर्मान की प्रक्रिया निरंतर चल रही है काशी कॉरिडोर हो अयोध्या का श्रीराम मंदिर हो या सुमनाथ सर्कित अतल टनल हो भोगी बिल ब्रिज हो चिनाब ब्रिज हो या आईएनस विक्रान हर मोर्चे पर देश बदल रहा है इंडिया गेट पर अमर जवान जूती के परमपराएं बदल चुकी है राजपत अब कर्तव्यपत है